हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
गांव की सरकार में भाजपा को समर्थन मिलता है तो विकास की रफ्तार दुगनी होगी, सांसद दिया कुमारी। राज्य सरकार पर किया कटाक्ष, कहा गहलोत सरकार तो सिर्फ नाम के लिए। ब्यावर और जैतारण की पंचायत में किया जनसंपर्क, आम सभाओं में राज्य सरकार पर बरसी सांसद दिया कुमारी। सांसद दिया कुमारी आज मेड़ता में। पंचायत चुनाव में भाजपा प्रत्याशियों के समर्थन में ब्यावर और जैतारण विधानसभा में विभिन्न जनसभाओं को संबोधित करते हुए सांसद दिया कुमारी ने कहा कि गांव की सरकार में भाजपा को समर्थन मिलता है तो विकास की रफ्तार दुगनी हो जाएगी। गांव के छोटे छोटे कार्य पंचायत समिति के माध्यम से होंगे तो बड़े कार्य केंद्र की मोदी सरकार करेगी। सांसद ने राज्य सरकार पर कटाक्ष करते हुए कहा कि राज्य सरकार तो सिर्फ नाम करने के लिए है। ब्यावर गोमती फोरलेन निर्माण के अधूरे कार्यों की स्वीकृति पर सांसद ने कहा कि ये सब जनता के आशीर्वाद का नतीजा है। कोविड काल में भी केंद्र सरकार ने करोड़ों की स्वीकृति जारी कर दी। राज्य सरकार विकास के कार्य करवाने तो दूर घोषणा पत्र के वादे भी पूरे नहीं कर पाई। किसानों के कर्ज माफ करने की बात हो या बेरोजगारों को महंगाई भत्ता देने की बात, कुछ भी नहीं हुआ। उल्टे बिजली बिल की दरों को बढ़ाकर जनता की कमर तोड़ दी है। बिजली बिल माफ करने की बात पर भी सरकार साफ मुकर गई और बिल पर सरचार्ज बढ़ा दिया। जब से राज्य में कांग्रेस की सरकार आई है, जनता की रातों की नींद उड़ गई है। सांसद ने कहा कि पंचायत चुनाव में जनता के पास अच्छा मौका है कांग्रेस को सबक सिखाने का। अगर आपने सबक सिखा दिया तो कांग्रेस को सोचने पर मजबूर होना पड़ेगा कि जनता से वादा खिलाफी का क्या परिणाम हो सकता है। कांग्रेस को स्वयं की सरकार बचाने के लिए जनता की आहुति देना भारी पड़ेगा। पंचायत चुनाव में जिला प्रमुख और प्रधान भाजपा के ही बनेंगे, क्योंकि जनता भाजपा के साथ है और हमने प्रत्याशियों का चयन भी जनता की राय पर किया है। ब्यावर के पंचायतों में की आम सभाएं और जनसंपर्क। ब्यावर विधानसभा क्षेत्र के बलाड़ ग्राम पंचायत के गड्ढी थोरियान खेल मैदान में आयोजित सभा को संबोधित किया एवं पंचायती राज चुनाव में भाजपा प्रत्याशियों के पक्ष में मतदान की अपील की। इस दौरान नीलकंठ महादेव मंडल अध्यक्ष षडुंगर सिंह रावत, सम्राट पृथ्वीराज चौहान मंडल अध्यक्ष कानाराम गुर्जर, जिला परिषद के वार्ड 6 से भाजपा प्रत्याशी कुंकू देवी गुर्जर, वार्ड 7 से राजेंद्र प्रसाद बागड़ी, वार्ड 9 से कैलाश मेघवाल, जवाजा पंचायत समिति के वार्ड 14 से प्रत्याशी सुशीला देवी रावत, वार्ड 15 से सुगनी देवी गुर्जर, वार्ड 16 से पारी देवी जाट, वार्ड 17 से भंवर सिंह भाटी, वार्ड 18 से प्रदीप सिंह रावत, वार्ड 19 से रेशमा देवी बलाट, सरपंच सुनीता बाना, मुकेश जोधावत, देवराज जी रावत, हीरा सिंह, विक्रम सिंह रावत, ब्रह्माराम गुजर, रामचंद्र जाट आदि उपस्थित रहे। सारोट चौराया ग्राम पंचायत देवाता की जनसभा में जिला परिषद प्रत्याशी वार्ड नंबर 7 राजेंद्र प्रसाद बागड़ी, पंचायत समिति जवाजा ward number 1 Mahendra Singh Rawat, ward number 2 Santosh Rawat, ward number 7 Dungar Singh Rawat, ward number 8 Pushpendra Singh Bhati, ward number 9 Narendra Singh Rawat, ward number 10 Kanchan Singh, ward number 11 से निर्विरोधक विजेता Mamta Devi, ward number 12 Nirmala Devi, ward number 13 Shrimati Anjulta sarpanch Kabra उपस्थित थी। जैतारण विधानसभा में की आम सभाएं। जैतारण विधानसभा के बगड़ी कलालिया में जिला परिषद पाली के वार्ड 26 से भाजपा प्रत्याशी संतोष कंवर, पंचायत समिति रायपुर के वार्ड 7 से प्रत्याशी घनश्याम सिंह के समर्थन में चुनावी सभा को संबोधित किया और पंचायती राज को सुदृढ़ करने और क्षेत्र में जन कल्याणकारी कार्यों के लिए भाजपा के पक्ष में मतदान की अपील की। जैतारण विधानसभा के धौली मगरी ग्राम पंचायत सबलपुरा में जिला परिषद पाली के वार्ड 28 से भाजपा प्रत्याशी मीनाक्षी कंवर, पंचायत समिति रायपुर के वार्ड 5 से प्रत्याशी पद्मा देवी देवासी, पंचायत समिति रायपुर के वार्ड 18 से प्रत्याशी श्रीमती इंदिरा देवी जी के समर्थन में चुनावी सभा को संबोधित किया और चुनाव कार्यालय का उद्घाटन किया। इस दौरान जैतारण विधायक अविनाश गहलोत, कान सिंह, इंदा मंडल अध्यक्ष मोहन सिंह, कमांडो राजेश मेवाड़ा, पुष्पेंद्र सिंह कुड़की, मल्लाराम सिरवी, युवा मोर्चा जिला अध्यक्ष दिग्विजय सिंह, प्रभुराम माली, रंजीत सिंह, महेंद्र कुमावत, मोहन जाट, कल्याण सिंह, उदाराम, कन्हैया लाल, नरपत सिंह जी, मनोहर आदि कार्यकर्ता उपस्थित थे। सांसद दिया कुमारी आज मेड़ता विधानसभा क्षेत्र के विभिन्न स्थानों पर पंचायती राज चुनाव में भाजपा प्रत्याशियों के पक्ष में जनसभाओं को संबोधित करेगी। Jagruk TV के लिए राजसमंद से नरेंद्र सिंह खंगारोत की रिपोर्ट।